बिंदु आवेश के कारण विभव, potential due to point charge. मूल बिंदु O पर स्थित किसी बिंदु O पर बिंदु आवेश Q पर विचार कीजिए। सुस्पष्टता की दृष्टि से कैपिटल Q को धनात्मक लीजिए। हम बिंदु P पर मूल बिंदु से स्थिति सदिश R के साथ विभव निर्धारित करना चाहते हैं। इसके लिए हमें एकांक धनावेश को अनंत से उस बिंदु तक लाने में किया गया कार्य की गणना करना चाहिए। Q greater than zero के लिए परीक्षण आवेश पर प्रतिकर्षण बल के विरुद्ध किया गया कार्य धनात्मक होता है। चूंकि किया गया कार्य उस पथ पर निर्भर नहीं करता, हम अनंत से P बिंदु तक अक्षीय दिशा के अनुदिश कोई सुगम पथ का चयन करते हैं। पथ के किसी मध्यवर्ती बिंदु P dash पर किसी एकांक धनावेश पर स्थिर वैद्युत बल। अभी आपने बल का मान देखा था कि परीक्षण आवेश कैपिटल Q के कारण एकांक धनावेश पर लगने वाला बल F बराबर one upon four pi epsilon naught Q into one upon R dash square और उसकी दिशा के लिए इकाई सदिश लगा था। अब इस इकाई आवेश को इकाई आवेश को डी आर डैश दूरी ले जाने में किया गया कार्य डी डब्ल्यू बराबर एफ गुणित डी आर डैश, बल गुणित बल की दिशा में विस्थापन। तो ये आपका डी डब्ल्यू हो गया। एफ का मान आप निकाल चुके हैं one upon four pi epsilon naught Q into one. अब मैं इसको अदिश रूप में रख रहा हूँ, आर डैश का square into D R dash. इसलिए आर से अनंत तक ले जाने में कार्य इस इकाई आवेश को r से अनंत तक ले जाने में कार्य निकालेंगे तो इंटीग्रेशन dw बराबर इंटीग्रेशन r से अनंत one upon four pi epsilon naught Q बटे R dash square D R dash. तो dw का समाकलन हो गया w, इसमें ये नियतांक है one upon four pi epsilon naught into Q, R से अनंत ये are dash square है, ऊपर जाएगा तो minus two D R dash. यहाँ हमने सूत्र का उपयोग किया, इंटीग्रेशन डी एक्स बराबर x, integration x to the power n d x बराबर x to the power n plus one upon n plus one, जब एन बराबर नहीं है ऋण एक, तो w बराबर one upon four pi epsilon naught Q, ये आपका हो जाएगा are dash की घात minus two plus one minus two plus one R से अनंत। W बराबर one upon four pi epsilon naught Q R dash की घात माइनस वन बटे माइनस वन are से अनंत। W बराबर one upon four pi epsilon naught into Q, ये हो जाएगा minus one upon R dash R से अनंत। अब लिमिट रख देंगे one upon four pi epsilon naught Q minus एक बटे अनंत माइनस माइनस एक बटे आर, तो एक बटे अनंत का मान होता है जीरो, तो हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Q into zero plus one by R, तो ये डब्ल्यू का मान हो गया one upon four pi epsilon naught Q बटे आर. अब ये आर से अनंत तक ले जाने में कार्य है, इसलिए हमारे को वी से अनंत तक में कार्य चाहिए, तो वी बराबर माइनस डब्ल्यू, क्योंकि ये आर से अनंत तक था, हमको इकाई आवेश को अनंत से आर तक लाना है, तो ये हो जाएगा minus one upon four pi epsilon naught Q बटे आर. तो ये था आपका बिंदु आवेश क्यू के कारण विभव का सूत्र, जिसको हम संख्यात्मक रूप में माइनस चिन्ह को नहीं लगाएंगे और सीधा हमारा सूत्र हो जाएगा V equal to one upon four pi epsilon naught Q बटे आर. तो ये था बिंदु आवेश के कारण किसी बिंदु पर विभव, बिंदु आवेश Q के कारण R दूरी पर स्थित किसी बिंदु पर विभव का मान V बराबर one upon four pi epsilon naught Q बटे आर.
समीकरण V बराबर one upon four pi epsilon naught Q upon R में आवेश कैपिटल Q के किसी भी चिन्ह के लिए सत्य है। यद्यपि हमने इस संबंध की व्युत्पत्ति के समय Q greater than zero माना था, Q less than zero तो V less than zero के लिए, अर्थात अनंत से उस बिंदु तक एकांक परीक्षण धनावेश को लाने के लिए किया गया कार्य बाह्य बल द्वारा ऋणात्मक है। यह इस कथन के तुल्य है कि एकांक धनावेश को अनंत से P तक लाने में स्थिर विद्युत बल द्वारा किया गया कार्य धनात्मक है। यह ऐसा ही है जैसा कि होना चाहिए, चूंकि Q less than zero के लिए एकांक धनावेश पर बल आकर्षी है, अतः स्थिर विद्युत बल तथा विस्थापन अनंत से P तक दोनों एक ही दिशा में है। अंत में यदि हम समीकरण V बराबर one upon four pi epsilon naught Q बटे आर पर ध्यान दें तो पाते हैं कि यह समीकरण हमारे उस चयन से मेल खाता है जिसमें हमने अनंत पर विभव को शून्य माना था। संलग्न चित्र यह दर्शाता है कि किस प्रकार स्थिर वैद्युत विभव समानुपाती है एक बटे आर के तथा स्थिर विद्युत क्षेत्र व्युत्क्रमानुपाती है आर स्क्वायर के, अर्थात स्थिर विद्युत क्षेत्र समानुपाती एक बटे आर स्क्वायर दूरी आर के साथ परिवर्तित होते हैं। इसे संलग्न चित्र में दर्शाया गया है। एक्स अक्ष पर हमने दूरी को लिया है और वाई अक्ष पर हमने तीव्रता और विभव को लिया है। पहला ग्राफ जिसको हमने नीली रेखा से दर्शाया है वह ई के परिवर्तन को आर के साथ बताता है। दूसरा ग्राफ जो हमने लाल लाइन से बनाया है वह आपका विभव का दूरी के साथ परिवर्तन बताता है। विद्युत द्विध्रुव के कारण विभव, potential due to electric dipole. जैसा कि हम पिछले अध्याय में जान चुके हैं, विद्युत द्विध्रुव दो बिंदु आवेशों Q तथा माइनस क्यू से मिलकर बनता है तथा इन आवेशों के बीच की दूरी 2a होता है। इसका कुल आवेश शून्य होता है तथा यह द्विध्रुव जिसका द्विध्रुव आघूर्ण सदिश P, जिसका परिमाण Q गुणित टू ए तथा दिशा माइनस क्यू से प्लस क्यू के अनुदिश होती है, के अभिलाक्षणिक गुण द्वारा प्रकट किया जाता है, जैसा कि संलग्न चित्र में दिखाया गया है। हमने यह भी देखा है कि किसी बिंदु पर विद्युत द्विध्रुव का स्थिति सदिश आर सहित विद्युत क्षेत्र मात्र आर के परिमाण पर ही निर्भर नहीं करता, वरन आर तथा पी के बीच के कोण पर भी निर्भर करता है। साथ ही विद्युत क्षेत्र की तीव्रता अधिक दूरियों पर वन अपान आर स्क्वायर के अनुसार नहीं घटती, जो एकल आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र के लिए प्ररूपी है, वरन एक बटे आर की घात तीन के अनुसार घटती है। यहाँ हम किसी द्विध्रुव के कारण विद्युत विभव का निर्धारण करेंगे तथा इसकी तुलना एक आवेश के कारण विभव से करेंगे। पहले की भांति हम विद्युत द्विध्रुव के केंद्र को मूल बिंदु पर रखते हैं। अब हम यह जानते हैं कि विद्युत क्षेत्र अध्यारोपण सिद्धांत का पालन करते हैं। चूंकि विभव विद्युत क्षेत्र द्वारा किए गए कार्य से संबंधित है, अतः स्थिर विद्युत विभव भी अध्यारोपण सिद्धांत का पालन करता है। इस प्रकार किसी विद्युत द्विध्रुव के कारण विभव आवेशों कैपिटल क्यू तथा माइनस क्यू के कारण विभवों का योग होता है। आइए अब हम देखते हैं विद्युत द्विध्रुव के कारण किसी बिंदु पर विभव। तो हमारे पास एक विद्युत द्विध्रुव है जिस पर कि आवेश आप देख रहे हैं माइनस क्यू और प्लस क्यू है, इनके बीच की दूरी टू ए है, यहाँ से यहाँ तक मध्य बिंदु से ए, मध्य बिंदु से इधर भी ए, टोटल दूरी हो गई टू ए। बिंदु ओ से आर दूरी पर कोई बिंदु P है जहाँ पर कि हमारे को विद्युत विभव निकालना है इस द्विध्रुव के कारण। आवेश Q से इस बिंदु की दूरी है आर वन, माना कि ये इसके अक्ष से थीटा कोण बना रहा है, ये इसका सदिश आर था और इस माइनस क्यू से इसकी दूरी है are to. अब हमारे को इसके विभव का मान निकालना है, तो आप देखिए इसके विभव का मान V बराबर इस Q के कारण विभव Q धन Q के कारण विभव V बराबर one upon four pi epsilon naught Q बटे आर वन माइनस क्यू के कारण विभव V2 बराबर one upon four pi epsilon naught Q बटे are to. इसलिए परिणामी विभव V बराबर V1 plus V two one upon four pi epsilon naught Q बटे आर वन. अब चूंकि ये देखिए माइनस क्यू के कारण इसलिए इसमें माइनस लग जाएगा, तो आपका हो जाएगा plus one upon four pi epsilon naught minus Q बटे are to. तो इसलिए V बराबर one upon four pi epsilon naught Q common है, ये हो जाएगा one upon R one minus one upon R two. अब देखिए हम इस वन अपान इसमें आर वन और are to के मान को निकालेंगे तो ज्यामिति का सहारा लेंगे और इस प्रकार से यहाँ पर लंब डालेंगे और इधर इसमें बाहर से लंब आएगा, देखिए आप, तो ये भी आपका कोण थीटा होगा, तो पाइथागोरस प्रमेय लग जाएगा। तो आर वन का स्क्वायर कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग। आप देखिए यहाँ पर आ जाएगा ए स्क्वायर, यहाँ से यहाँ तक की दूरी ए है, प्लस आर स्क्वायर माइनस, ये देखो ये दूरी घट जाएगी तो आपका हो जाता है minus two A R cos theta. देखिए जिसे समझ में नहीं आ रहा होगा तो ये ए ले लीजिए, यहाँ पर बी ले लीजिए या आपका ओ एल ले लीजिए। तो हमने इसमें ओ लंब डाला था तो ये आपका देखिए आपका हो जाएगा ये ए एल का स्क्वायर प्लस एल पी का स्क्वायर बराबर ए पी का स्क्वायर। तो ए एल का मान आप देख रहे हैं, हम उसके मान को निकालेंगे और ये एल पी का मान आप देख रहे हैं, ये आर में से घट जाएगा तो ये आपका ए एल का स्क्वायर प्लस एल पी को आप लिखेंगे O P minus O L का वर्ग बराबर ए पी स्क्वायर, तो ये आपका हो जाएगा आर वन का स्क्वायर, ए एल का मान आप देख रहे हैं ये है ए का स्क्वायर प्लस ओ पी आप है आर माइनस इसकी वैल्यू निकालेंगे अपन इस ओ एल की, तो आपका आ जाएगा ए कॉस थीटा का स्क्वायर और ये आपका ए साइन थीटा का स्क्वायर।
त्रिभुज ओ ए एल में साइन थीटा बराबर लंब बटे कर्ण ए एल बटे ओ ए, तो आपका साइन थीटा बराबर ए एल बटे ए, तो ये हो जाएगा ए साइन थीटा बराबर ए एल। उसी प्रकार अपन ओ एल का मान निकालेंगे, कॉस थीटा बराबर ओ एल बटे ए, तो आपका हो जाएगा ओ ए कॉस थीटा बराबर ओ एल, तो ये देखिए ए कॉस थीटा आ गया। तो इनके मान हमने रख दिए, ए एल का मान A sine theta, O P का मान आर है, ओ एल का मान ए कॉस थीटा यहाँ से यहाँ तक का। अब इसको हल कर देंगे तो आपका हो जाएगा A square sine square theta plus R square plus A square cos square theta minus two A R cos theta बराबर आर वन स्क्वायर। अब देखो A square sine square theta, A square cos square theta एक साथ आ जाएगा, sine square theta plus cos square theta plus R square minus two A R cos theta बराबर आर वन स्क्वायर। तो sine square theta plus cos square theta one होता है, तो ये आपका आ जाएगा A square plus R square minus two A R cos theta बराबर आर वन स्क्वायर। तो देखिए आर वन स्क्वायर का मान हमने जो यहाँ पर निकाला A square plus R square minus two A R cos theta. इसी तरह are to square हो जाएगा A square plus R square plus two A R cos theta. ये आर वन स्क्वायर और are to square के मान निकल गए। अब देखिए हम इसको हल करेंगे क्योंकि हमको आर वन और are to का मान चाहिए, तो R one square equal to R square common कर दिया तो ये हो जाएगा A square R square plus one minus two A upon R cos theta. ये मान को मैंने यहाँ रख दिया है। अब देखिए आपका हो जाएगा R one square R square, चूंकि आर बहुत बड़ा है ए से इसलिए इसको नगण्य ले लेंगे, तो आपका बच जाएगा वन माइनस टू ए बटे आर कॉस थीटा, ए वर्ग बटे आर वर्ग को नगण्य लेने पर, तो आपका हो जाएगा R one square equal to R square one minus two A cos theta बटे आर. तो इसको अपन समीकरण एक लिख देते हैं, ये आपका हो जाएगा समीकरण दो, ये आपका समीकरण तीन और ये आपका समीकरण नंबर चार। तो ये मैंने आर वन स्क्वायर का मान कैसे आया इसको मैंने इस साइड में आपको बताया है, ये ए बी चित्र में लेकर के। इस तरह हमने बच्चों आर वन स्क्वायर बराबर निकाला R square one minus two A cos theta बटे आर, इसलिए आर वन बराबर R one minus two A बटे आर कॉस थीटा की घात एक बटे दो।
अब द्विपद प्रमेय के विस्तार से आप जानते हैं one plus x to the power n equal to one plus n x, दो पदों के विस्तार तक, तो ये आपका हो जाएगा R one equal to R one minus one by two, two A बटे are cos theta, two two हट जाएगा, तो इसलिए आर वन इक्वल टू आपका आ जाएगा R into one minus A बटे आर कॉस थीटा। तो ये माइनस, अब यदि अपन इसको, ये आर वन का मान निकला है, यदि अपन वन अपॉन आर वन का चाहिए तो one upon R one equal to one by R one minus A बटे are cos theta minus one. तो ये one upon R one equal to one upon R one plus A बटे आर कॉस थीटा, ये आपका हो जाएगा समीकरण नंबर पाँच। इसी तरह समीकरण तीन से निकालिए आप, एक बटे are to बराबर एक बटे आर वन माइनस ए बटे आर कॉस थीटा, समीकरण नंबर छः। यह पाँच और छः के मान को हम समीकरण एक में रखेंगे। समीकरण एक में पाँच व छः से मान रखने पर तो v equal to one upon four pi epsilon naught one by R one plus A upon R cos theta minus one upon R one minus A बटे आर कॉस थीटा। तो वन बाई आर कॉमन निकल जाएगा, one upon four pi epsilon naught Q upon R one plus A upon R cos theta minus one minus minus का plus A upon R cos theta, ये वन वन कैंसिल हो गया। इस प्रकार v equal to one upon four pi epsilon naught Q upon R और ये आपका हो जाएगा टू ए बटे आर कॉस थीटा। हल करें तो v equal to one upon four pi epsilon naught two A Q cos theta बटे आर स्क्वायर। अब हम जानते हैं कि P बराबर टू ए क्यू, तो v equal to one upon four pi epsilon naught P cos theta बटे आर का स्क्वायर। अब इसको अपन एकांक सदिश के रूप में लिख सकते हैं, P dot unit vector R बटे आर स्क्वायर, जहां आर के इकाई सदिश है।
और आप जानते हैं A डॉट बी बराबर ए बी कॉस थीटा होता है। तो इस प्रकार से V का सूत्र मिल जाता है जब R बहुत बड़ा हो इसे। अतः V व्युत्क्रमानुपाती है आर स्क्वायर। तो देखिए द्विध्रुव के कारण विभव दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती है और बिंदु आवेश के कारण, बिंदु आवेश के कारण विभव दूरी के व्युत्क्रमानुपाती है। अक्षीय स्थिति में यदि बिंदु P अक्षीय स्थिति में हो तो थीटा बराबर जीरो, तो V equal to one upon four pi epsilon naught P बटे आर स्क्वायर कॉस जीरो, किंतु कॉस जीरो बराबर एक, तो कॉस जीरो है तो V बराबर one upon four pi epsilon naught P बटे आर स्क्वायर। इसी तरह अब हम निरक्षीय स्थिति में विभव का मान निकालेंगे। निरक्षीय स्थिति के लिए थीटा बराबर पाई बाई टू या नब्बे अंश। आपने v का मान निकाला, v equal to one upon four pi epsilon naught P cos theta बटे आर स्क्वायर, तो v equal to one upon four pi epsilon naught P cos ninety बटे आर स्क्वायर, किंतु कॉस नाइन्टी की वैल्यू जीरो, इसलिए v equal to one upon four pi epsilon naught zero, इसलिए v equal to zero. तो इस प्रकार से आपके दिमाग में रहना चाहिए कि निरक्षीय स्थिति के लिए विभव शून्य होता है और अक्षीय स्थिति के लिए विभव वन अपॉन आर स्क्वायर के समानुपाती होता है या आर स्क्वायर के व्युत्क्रमानुपाती होता है।
किसी द्विध्रुव के विद्युत विभव तथा एकल आवेश के विद्युत विभव के तुलनात्मक महत्वपूर्ण लक्षण समीकरण V बराबर one upon four pi epsilon naught Q बटे आर तथा
V बराबर one upon four pi epsilon naught P dot R unit vector बटे आर स्क्वायर से स्पष्ट है कि किसी विद्युत द्विध्रुव के कारण विभव केवल दूरी पर निर्भर नहीं करता, वरन स्थिति सदिश आर तथा द्विध्रुव आघूर्ण पी के बीच के कोण पर भी निर्भर करता है। तथापि यह P के परितः अक्षतः सममित होता है। अतः यदि आप द्विध्रुव आघूर्ण P के परितः स्थिति सदिश आर को कोण थीटा को नियत रखते हुए घूर्णन कराएं तो बिंदु P के सदृश घूर्णन के फलस्वरूप बने शंकु पर बिंदुओं पर वही विभव होगा जो बिंदु P पर है। अधिक दूरियों पर विद्युत द्विध्रुव के कारण विभव दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपात के अनुपात में घटता है, न कि एक बटे आर के अनुपात में, जो कि एकल आवेश के कारण विभव का अभिलाक्षणिक गुण है।